पुरा में मुस्लिम संपुदाय के खिलाफ हो जुल्व और धार्मे के स्लों को तोड़े जाने के खिलाफ लकीमपूर सहीर पूरे प्रदेश में आज प्रदर्शन कर रही है इसे गड़ी में लकीमपूर की जुलाई काई ने स्थानी नसरुदीन फौजी मेमोरियल हाल प्रांगर से निकल कर सड़कों पर प्रदर्शन कर कलेक्टेट पहुचे और जुलादिकारी के माधियम से रास्टपती को ग्यापन भेजा जुरान ए आएम आएम ने नेताओ से कहा कि द्रिपुरा हिंदुस्तान का अभिन अंग है जहाँ पर संप्रदाइक ताक्तिक गुन्डों की शकल में मुस्लिम समुदाइपर जल्म कर रहे हैं धार्मी के स्लों को तोड़ा जा रहा है से हिंदुस्तान की चवई पुरी दुनिया में खराब हो रही है तंजीम के प्रमुक मौलाना अल्ताफ रजा ने कहा कि ततकाल रास्टपती को उसका संग्यान लेते हुए उचित कारिवाही करनी चाहिए जादल मुसलिमीन की तरफ से पूरे उत्तर परदेश में सभी 75 जिलों में हम लोगों ने ग्यापन दिया है जिसमें हमारी मांगे हैं कि जो वहां पर विश्व हिंदु परिशयत बजरंग दल और और अधर भगवा बिर्गेट के जो गुंडे वहां पर उत्पात मचा रहे हैं जो मुसल्मानों के मस्जिदों को और उनके घरों को उनकी तिजारत की जगहों को नुक्सान पहुंचा रहे हैं उसके लिए उनको गरफदार करें और वहां पर जो पीडित लोग हैं उनको मौःफजा दिया जाए और जो मस्जिद या वो हुआ है उसको रिस्टोर करा यह हमारी मांगों का ग्यापन आज हमने यहां पर जिला देकरी महुदे को दिया हज़रात तिरी पुरा में मुसल्मानों के खिलाफ जो जिल्म हो रहा है एक तरफा वो नाकाबले बरदाश्ट है हम सुन्नी तंजी मैं मसाजिद जिला लखीन पुर्खिरी इस बात की मजब्म यह है कि यह जुल्म ज्यादती तिरी पुरा ही से नहीं शुरू है बलकि पूरे देश में इस तरह की घटनाए होती जा रही है और हम लोग उसे बरदाश्ट कर रहे हैं हम सदर जमूरिय हिंद से यह मतालबा करते हैं कि फवरी तोर पर तिरी पुरा में अमन शान्ती बहाल की जाए और सपाई और कॉंग्रेस और बसपाई लोग जो अभी लखींपुर खीरी के तिकुनिया कस्बे में कांड हुआ वो रात और दिन पैदल यात्रा करके वहां पहुँचे और तिरी पुरा में उससे भी ज्यादा बत्तर हालत है इस तरह से बहुत सी जगों पर इस जाए और ये अजीम हंदुस्तान के चेहरे पर बदनमा दाग है हम सुनी तन्जीम और आईम मसाजित इसकी मजब मत करते हैं